Hello everyone, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि 2022 के विधानसभा चुनाव जो कि पांच राज्यों में हुए हैं, ये कंप्लीट हो चुके हैं और इनके नतीजे भी आ चुके हैं। तो आज का हमारा ये सेशन इन्हीं नतीजों पर होने वाला है और इनसे एग्जाम्स में क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, आज हम इस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की, और इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये वीडियो एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होने वाला है। हम चलते हैं सीधा पहले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। और देखिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं द्वारा सबसे ज़्यादा मतदान दिया गया? तो देखिए यहाँ पर हमारा सही आंसर है अमरोहा। किस जिले में दिया गया? अमरोहा। अब देखिए इकलौता डिस्ट्रिक्ट नहीं है, यहाँ पर अगर हम अपेक्षाकृत देखें तो 2017 की अपेक्षा में इस बार 2022 में कुल मिलाकर ऐसे 43 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर महिलाओं की संख्या ज़्यादा थी परसेंटेज वाइज मतदान में। 2017 में 55 ऐसे जिले थे जहां पर महिलाओं ने ज़्यादा वोट दिया था। फिलहाल यहाँ पर 43 ऐसे स्टेट्स हैं 2022 के चुनाव में जहां पर महिलाओं ने ज़्यादा वोट दिया है पुरुषों की अपेक्षा, और सबसे ज़्यादा कहाँ पर दिया है तो अमरोहा में दिया है। बोलिए क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, विधानसभा चुनाव 2022 में पांच राज्यों में से किस राज्य में सर्वाधिक मतदान किया गया? तो देखिए कहाँ किया गया, ये किया गया मणिपुर में। कहाँ पर? मणिपुर। हम सारे स्टेट्स का डेटा भी देख लेते हैं। देखिए मणिपुर में सबसे ज़्यादा मतदान किया गया, कितना मतदान किया गया? 89.3%। यहाँ पर 2017 में कितना किया, किया गया था? तो ये था 85.9%। इसके बाद गोवा में जो परसेंटेज था वो था 79.6%, पंजाब में 71.9%, उत्तराखंड में 65.4% और उत्तर प्रदेश में 60.8%। ये आपके 2017 के कंपैरिजन में आप यहाँ से कंपेयर कर सकते हैं। आपको इन डेटास को याद रखना है। और मणिपुर में सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई है परसेंटेज वाइज इस विधानसभा चुनाव में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, विधानसभा चुनाव 2022 में किस राज्य में महिलाओं द्वारा सर्वाधिक मतदान किया गया? तो देखिए कहाँ पर किया गया, तो ये भी मणिपुर ही है। इसको भी थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं डेटा के हिसाब से। तो देखिए महिलाओं के द्वारा मणिपुर में 90.5% का वोट दिया गया और पुरुषों को अगर मैं देखूं तो 87.9% पुरुषों ने वोट दिया है। तो जितने भी वोटर लिस्ट में नाम थे महिलाओं के, उनमें से 90.5% महिलाएं वोट देने आई और जितने भी पुरुषों के नाम थे उनमें से 87.9% पुरुष वोट देने आए। गोवा में यहाँ पर परसेंटेज देखिए 81 रहा फीमेल्स के लिए और पुरुषों के लिए 78.2 रहा। वहीं पंजाब में 71.9 रहा और पुरुषों के लिए 72 रहा। तो एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि पुरुषों ने यहाँ पर ज़्यादा परसेंटेज में वोट दिया है पंजाब में। सबसे कम कहाँ पर रहा? तो उत्तर प्रदेश में सबसे कम रहा यहाँ पर महिलाओं का रहा 62.2 परसेंट और पुरुषों का रहा 59.6 परसेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में राष्ट्रीय पार्टी बनने के लिए इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए, पहला कथन है, पार्टी तीन राज्यों के लोकसभा चुनाव में दो फ़ीसदी सीटें जीते। अगला कथन है, चार लोकसभा सीटों के अलावा पार्टी लोकसभा या विधानसभा चुनाव में छह फ़ीसदी वोट पाए। और तीसरा स्टेटमेंट है, पार्टी चार या इससे अधिक राज्यों में क्षेत्रीय पार्टी के रूप में मान्यता रखे। तो देखिए, ये तीनों ही कंडीशंस ज़रूरी हैं। बेसिकली इनमें से अगर एक भी कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होती है तो वो पार्टी नेशनल पार्टी के रूप में या राष्ट्रीय पार्टी के रूप में आ जाती है। इसके अपने कुछ फ़ायदे हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर एक सेपरेट सेशन लूँ कि कौन सी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी होती है और राष्ट्रीय पार्टी बनने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं इस पर एक अलग से पूरा सेशन ले सकता हूँ। चलिए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। विधानसभा चुनाव 2022 में उत्तर प्रदेश में कितने सीटों में मतदान किया गया? तो देखिए, यहाँ पर उत्तर प्रदेश में कुल मिला के विधानसभा की 403 सीटें थी, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगर देखा जाए तो यहाँ पर लोकसभा सीटें कितनी हैं? तो 80 लोकसभा सीटें हैं उत्तर प्रदेश में। कौन सी? लोकसभा, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि राज्यसभा सीटें कितनी हैं, तो देखिए यहाँ पर राज्यसभा सीटें हैं 31। ये हैं यहाँ पर राज्यसभा सीटें, इनको भी याद रखिएगा, एग्जाम में आपसे ये डेटा भी पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, भारत की निर्वाचन पद्धति निम्नलिखित में से किस देश के निर्वाचन पद्धति के समान है? तो देखिए किस देश के समान है, तो ये है ब्रिटेन के समान, यानी इनडायरेक्ट इलेक्शंस हमारे यहाँ होते हैं और ब्रिटेन में भी इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। यहाँ पर ये डेटा भी याद रखिएगा कि किस देश से हमने क्या क्या लिया है। जैसे ब्रिटेन से हमने क्या क्या लिया है, तो हमने संसदीय एकल नागरिकता, विविध निर्माण प्रक्रिया ली है, और भी अमेरिका से हमने मौलिक अधिकार लिए हैं, जर्मनी से हमने आपातकाल लिया है, रूस से हमने मौलिक कर्तव्य लिए हैं। जितने भी देश हैं यहाँ से ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको ध्यान रखनी होगी। यहाँ से क्वेश्चंस हर साल बनते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है देखिए, 2017 में हुए विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश राज्य में भाजपा को कितनी सीटों पर जीत मिली थी? देखिए यहाँ पर 2017 का डेटा पूछा है। 2017 में उत्तर प्रदेश के इतिहास में सबसे ज़्यादा सीटें जीतने वाली पार्टी बनी थी भाजपा, और कितनी सीटें जीती थी? तो इन्होंने जीती थी 312 सीटें। टोटल विधानसभा सीटें कितनी हैं यहाँ पर? तो यहाँ पर हैं 403 विधानसभा सीटें हैं, जिसमें से 2017 में भाजपा ने जीती थी 312 सीटें। इस वर्ष यानी 2022 के विधानसभा चुनाव में कितनी जीती हैं? तो ये जीती हैं 254 सीट्स। कितनी? 254 सीट्स, ध्यान रखिएगा। सेकेंड पार्टी या दूसरे नंबर की पार्टी ने कितनी सीट्स जीती हैं? तो ये है 112 सीट्स। किसने जीती है? तो ये जीती है समाजवादी पार्टी ने।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, हाल ही में किस राज्य में सबसे कम मतदान दर्ज किया गया? तो देखिए सबसे कम मतदान कहाँ दर्ज किया गया? तो ये किया गया उत्तर प्रदेश में। अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था जहाँ पर हमने पूरा परसेंटेज वाइज चार्ट देखा हुआ था, तो सबसे कम कहाँ पर था? उत्तर प्रदेश में था। कितना था? तो ये था 60.8% के आसपास, ठीक है, बस इतना ही। सबसे ज़्यादा कहाँ पर हुआ है? तो मणिपुर में हुआ है। कितना हुआ है? तो 90.5% हुआ है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो देखिए किस अनुच्छेद में है, तो ये है अनुच्छेद 324। इसके बारे में थोड़ी सी ध्यान रखिएगा। जो हमारा निर्वाचन आयोग है ना, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और ये परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी इसे डिसॉल्व नहीं किया जा सकता। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी, 25 जनवरी 1950 में, ठीक है। डेट ध्यान रखेंगे, आपसे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछ सकता है। और निर्वाचन आयोग से जुड़े हुए जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो किस आर्टिकल में या किस अनुच्छेद में लिखे हैं, तो वो लिखे हैं आर्टिकल 324। इसे भी ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, उत्तराखंड राज्य में विधानसभा चुनाव 2022 में भाजपा ने कितनी सीटों पर जीत दर्ज की है? तो देखिए उत्तराखंड में 47 सीटों पर भाजपा ने जीत दर्ज की है। टोटल कितनी सीट्स थी? तो टोटल 70 सीट्स थी कहाँ पर? उत्तराखंड में, जिसमें से 47 सीट्स पर बीजेपी ने जीत दर्ज की है। इसका थोड़ा ब्रेकआउट देख लेते हैं। यहाँ पर आपको ग्राफ से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर 2022 में बीजेपी ने 47 सीट्स दर्ज की हैं, यहाँ पर कांग्रेस ने 19 सीटें दर्ज की हैं और साथ ही साथ बीएसपी ने 2 और अदर ने 2। 2017 के कंपैरिजन में देखूं अगर मैं, तो यहाँ पर बीजेपी ने 57 सीट्स दर्ज की थी, जो कि अब 47 हो चुकी हैं। तो आपको 47 याद रखना है 2022 के चुनाव का रिजल्ट। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। विधानसभा चुनाव 2022 में उत्तराखंड राज्य में कितनी सीटों पर मतदान किया गया? तो देखिए कितनी सीटों पर, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, कुल मिलाकर 70 सीटें थी, इसमें से 47 बीजेपी ने जीती। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड राज्य में विधानसभा में अनुसूचित जाति और जनजाति की सीटों का आवंटन कितना है? तो देखिए ये कितना है, तो देखिए यहाँ पर 13 सीटें जो है वो एससी के लिए रिजर्व है और 2 सीटें जो है वो एसटी के लिए रिजर्व है, तो आपको इनका भी ध्यान रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। किस पार्टी को विधानसभा चुनाव 2022 में पंजाब में सबसे अधिक सीट प्राप्त हुई? तो हम सभी को पता है किससे हुई है, आम आदमी पार्टी को हुई है। बोलिए क्लियर है। कितनी सीटें दर्ज हुई हैं? तो देखिए कुल मिलाकर 92 सीटें दर्ज हुई हैं। यहाँ पर टोटल सीट्स कितनी थी? तो टोटल सीट्स थी 117। पंजाब में टोटल लोकसभा सीट्स कितनी हैं? तो देखिए लोकसभा सीट्स हैं 13।
तेरह लोकसभा सीट्स हैं, विधानसभा सीट्स कितनी हैं? 117, जिसमें से आम आदमी पार्टी को कितनी मिली? 92 मिली है। इनका वोट परसेंटेज या वोट शेयर कितना था? 42% का इनका वोट शेयर था। 2017 के कंपैरिजन में आप यहाँ से देख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हाल ही में गोवा में कितनी सीटों पर विधानसभा चुनाव 2022 संपन्न हुआ? तो देखिए गोवा में कितनी सीटें हैं? 40 सीटें हैं। ध्यान रखिएगा, गोवा की कुल सीटें कितनी हैं? 40 हैं। यहाँ पर भी बीजेपी की सरकार ही आई है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य में विधानसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो ये कितनी है? तो देखिए यहाँ पर 84 सीट्स एससी को और 2 सीट्स एसटी को एलोकेट किया गया है, यानी 84 सीट्स एससी कम्युनिटी को और 2 सीट एसटी को जाती है। तो इसे ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट डेटा है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद है? तो देखिए विधान परिषद कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में है। अगर मैं आपसे बात करूं कि टोटल कितने ऐसे प्रदेश हैं जहां पर विधान परिषद है, तो ऐसे छः स्टेट्स हैं, छः टोटल स्टेट्स हैं जहां पर विधान परिषद है। कौन कौन से हैं? तो देखिए आंध्र प्रदेश है, इसके बाद बिहार है, इसके बाद कर्नाटक है, साथ ही महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में भी अपनी विधान परिषद है, और उत्तर प्रदेश यानी यूपी है। तो टोटल छः ऐसे स्टेट हैं। इसके साथ दो ऐसे स्टेट्स भी हैं जहां पर हाईकोर्ट ने परमिशन दे रखी है, आप चाहें तो विधानसभा बना सकते हैं। कौन कौन से? असम, असम और उड़ीसा। उड़ीसा, ये दो स्टेट ऐसे हैं जहां पर परमिशन मिल चुकी है। तो आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश राज्य में हाल ही में किस नंबर की विधानसभा में चुनाव संपन्न किया गया? तो देखिए कौन से नंबर की विधानसभा चुनाव थी ये? तो ये अट्ठारहवें नंबर की थी। इसको याद रखने का एक बहुत छोटा सा तरीका है, जैसे 2017 में सत्रहवें नंबर की थी, 2017 में सत्रहवें नंबर की थी, याद रखिएगा मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ। तो 2022 में कौन से नंबर की थी ये? अट्ठारहवें नंबर की थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसे। अगला क्वेश्चन देखिए, आम आदमी पार्टी की स्थापना कब की गई? तो आम आदमी पार्टी की स्थापना की गई थी 2012 में। इसकी स्थापना की डेट क्या थी? तो ये थी 26 नवंबर, 26 नवंबर 2012। इस डेट को ध्यान रखिएगा। हम सभी जानते हैं अरविंद केजरीवाल हेड हैं इनके। पार्टी ने पहली बार चुनाव लड़ा था 2013 में और इसके बाद कांग्रेस के साथ मिलकर इन्होंने दिल्ली में सरकार बनाई थी, बट उसके बाद ही आम आदमी पार्टी के सभी नेताओं ने एक साथ रेजिग्नेशन दे दिया और सरकार गिर गई। वापस से री इलेक्शन हुआ। 2013 में सरकार बंद हो गई थी, बट वापस से गिराकर अगेन इलेक्शन री इलेक्शन करवाए गए। तो I hope आपको ये बात याद होगी। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, वर्तमान 2022 में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो देखिए ये कौन है, तो ये हैं सुशील चंद्रा। ध्यान रखेंगे इनका नाम, बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम में आपसे यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन पूछ सकता है। तो आपके लिए यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि मुख्य चुनाव आयुक्त का निर्वाचन कौन करता है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि कौन मुख्य चुनाव आयुक्त का निर्वाचन करता है। इनका काम क्या होता है? तो इनका काम होता है चुनाव की प्रक्रिया को सुचारू रूप से और सही तरीके से संपन्न कराना पूरे देश में, तो ये इनकी जिम्मेदारी होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस अधिनियम के तहत भारत में राष्ट्रीय या, या राज्यीय पार्टी का दर्जा दिया जाता है? तो किस आर्टिकल के तहत या किस अधिनियम के तहत? तो यहाँ पर आंसर होगा इलेक्शन सिंबल अलॉटमेंट ऑर्डर 1968 के तहत यहाँ पर किसी भी पार्टी को राष्ट्रीय या राज्य पार्टी का दर्जा दिया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। चुनाव 2022 में गोवा में 40 सीटों पर किस पार्टी को सर्वाधिक सीट प्राप्त हुई? तो हम सभी को इसका आंसर पता है, भाजपा को प्राप्त हुई है। तो चलिए आइए इसका थोड़ा सा ब्रेकअप भी देख लेते हैं। यहाँ पर टोटल 40 सीट में से 2022 में हमने देखा कि बीजेपी को कुल मिलाकर 20 सीटें मिली हैं, यानी एक तरीके से सरकार कौन बना रहा है, बीजेपी ही बना रहा है। यहाँ 2017 के कंपैरिजन में अगर देखूँ तो 2017 में 13 सीटें मिली थी बीजेपी को और इस वर्ष यानी 2022 में मिली है 20 सीटें। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में निर्वाचन आयोग द्वारा कितनी पार्टियों को राष्ट्रीय राजनीतिक दल का दर्जा दिया गया है? तो देखिए निर्वाचन आयोग की वेबसाइट के हिसाब से इंडिया में या पूरे देश में फिलहाल केवल छह पार्टीज ऐसी हैं जिन्हें राष्ट्रीय पार्टी या नेशनल पार्टीज का दर्जा दिया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, हाल ही में विधानसभा चुनाव 2022 में उत्तर प्रदेश राज्य में किस पार्टी को सर्वाधिक सीट प्राप्त हुई? तो हम सभी को पता है इसका सही आंसर क्या है, बीजेपी। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य में विधानसभा चुनाव 2017 में कितनी महिलाओं ने जीत दर्ज की? देखिए 2017 में कितनी की थी? तो 40 महिलाओं ने जीत दर्ज की थी 2017 में। आइए आज का आखिरी क्वेश्चन और देख लेते हैं। तो क्वेश्चन है, 2022 विधानसभा चुनाव में मणिपुर राज्य में भाजपा को कुल मतों का कितना प्रतिशत मत प्राप्त हुआ? तो देखिए भाजपा को कितने परसेंट वोट मिले हैं, तो इन्हें मिले हैं 37.8% वोट्स। तो आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते थे हमने उन सभी को कवर करने की कोशिश की है। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक keep studying and stay safe. Thank you.